नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल kashviyashvicreations में। आज हम सीखेंगे अस्तर वाली pant जिसका साइज़ है 42। आप जैसे कि वीडियो में देख सकते हैं बहुत ही अच्छी इसकी फिनिशिंग आई है और फिटिंग पहनने के बाद बहुत अच्छी आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही आसान तरीके से। सबसे पहले मैंने इस तरह से अस्तर का कपड़ा ले लिया है डबल फोल्ड करके, और इसकी लंबाई मुझे रखनी है साढ़े पैंतीस इंच। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर अड़तीस इंच पे निशान लगा लिया है। ढाई या तीन इंच आप एक्स्ट्रा ले सकते हैं। तो यहाँ सीधी लाइन लगा के मैं इसे बराबर कर लेती हूँ। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे मेजरमेंट्स बता दूँ। लेंथ हमारी है साढ़े पैंतीस इंच, हिप साइज़ है फोर्टी टू और जो हमारी बेल्ट है वो है थर्टी फोर इंचेस। सबसे पहले हम हिप का फोर्थ पार्ट कर लेंगे जो कि आएगा साढ़े दस इंच। साढ़े दस इंच में हम डेढ़ इंच प्लस करके यहाँ पर निशान लगाएंगे बारह इंच पे। और लंबाई में आसन के लिए हम चौंतीस इंच का चौथाई भाग करेंगे साढ़े आठ इंच और उसमें डेढ़ इंच प्लस करेंगे जो कि आएगा दस इंच। तो दस इंच पर मैंने इस तरह से यहाँ पर निशान लगाया है। तो यहाँ पर इस तरह से स्ट्रेट लाइन डालनी है। अब ढाई ढाई इंच पर मैं दोनों तरफ निशान लगा लूँगी। इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए एक कर्व हम बना लेंगे और इस पॉइंट से हमें चौड़ाई मापनी है जो कि आ रही है साढ़े चौदह इंच। तो साढ़े चौदह इंच का हमने आधा कर लेना है, सवा सात इंच। तो यहाँ पर सवा सात इंच पे हमने निशान लगाना है और दोनों तरफ मैं चार चार इंच पर निशान लगा लूँगी। और इस तरह से लेग शेपर लेकर हमने इसको आसन के पॉइंट से ज्वाइन कर देना है। और इस तरफ भी दस इंच पे मैंने निशान लगा लिया है और यहाँ पर भी लेग शेपर से हम इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे इसे। और यहाँ साइड में शेपर को इस तरह से उल्टा रखेंगे और साइड की गोलाई हम दे देंगे। अब इस तरफ से भी हमें सवा सात इंच पर निशान लगाना है ऊपर। फिर आसन की तरफ से हमने आधा इंच नीचे की तरफ लेना है और इस तरह से टेढ़ी लाइन लगाकर हमें उसे कट कर देना है। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए मैंने फिर से डबल फोल्ड करके अस्तर के कपड़े को रखा है और ऊपर से मैं ढाई इंच पर निशान लगा रही हूँ। इस तरह से ढाई ढाई इंच पर निशान लगाकर एक सीधी लाइन लगा लेंगे। क्योंकि बैक पार्ट का आसन हम फ्रंट पार्ट से बड़ा रखते हैं, इसलिए मैंने ऊपर ढाई इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर आसन का निशान लगाया है। तो इस तरह से फ्रंट पार्ट को हमने इस पर रख लेना है।
और यहाँ से फिर से हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और ढाई ढाई इंच पर हमने गैप देना है। ऊपर की तरफ हमें जो एक्स्ट्रा आसन हमने लिया है उसे कोने से मिला देना है। नीचे मोरी की तरफ हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे बैक पार्ट के लिए और फिर हम लेग शेपर से इसको ज्वाइन कर देंगे। आसन के लिए यहाँ पर भी ढाई इंच का मैं कर्व बना लूँगी। तो यहाँ पर बैक पार्ट का भी निशान हम हमने पूरी तरह से लगा लिए हैं। अब हम इसको कट कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया और ये है हमारा बैक पार्ट और ये मेन फैब्रिक है जिसकी हमें pant बनानी है। तो अस्तर के कपड़े को रख के मैंने मेन फैब्रिक को भी कट कर लिया है। इस तरह से चारों पीस हमारे पास कट करके आ गए हैं। अब हम इसकी सिलाई शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आसन को जोड़ लेंगे। तो फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों का आसन हमें सबसे पहले ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने आसन की सिलाई लगा ली है। अब हम साइड की सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से एक फैब्रिक को सीधा और दूसरे को उल्टा रखकर हमने दोनों साइड पर सिलाई लगा लेनी है नीचे तक। तो यहाँ पर देखिए हमने साइड की सिलाई लगा ली है। अब हम मोरी फोल्ड कर लेते हैं। ऊपर से एक इंच छोड़कर हम साढ़े चौंतीस इंच पर निशान लगाएंगे और वहाँ से हमने इस मोरी को फोल्ड कर लेना है। अब हम फ्रंट के फ्रंट पे बेल्ट लगाएंगे तो उसके लिए हमें यहाँ पर टक्स देने होंगे। जिस पॉइंट से हमने आधा इंच का झुकाव किया था वहाँ पर हमने चार इंच का इस तरह से निशान लगा लेना है। यहाँ पर हमें टक्स देने हैं, दोनों तरफ हम इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब दोनों तरफ हम इस तरह से बारीक टक्स लगा लेंगे। टक्स ये जो है हमारे डल चुके हैं। अब हम फ्रंट की बेल्ट बनाएंगे। अब हम फ्रंट की बेल्ट मेजर करते हैं। ये दस इंच का आ रहा है इसका हाफ, तो टोटल बीस इंच हो जाएगा। और बैक पार्ट में ये आ रहा है साढ़े तेरह इंच।
के लिए हम बुकरम काटेंगे, जो कि बीस इंच की हमने काट ली है। तो इसको इस तरह से हाफ़ करके एक तिरछा निशान हम सेंटर पे लगाएँगे इस तरह से, और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ये देखिए इस तरह से दिखेगा ये ये वी शेप आ जाएगी जो कि फ्रंट की बेल्ट में होती है। अब हम इसे प्रेस से चिपका लेंगे। तो ये अच्छी तरह से चिपक चुकी है। अब हम इसे कट कर लेते हैं। हाफ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम चारों तरफ से इसे कट कर लेंगे। सेम इसी तरह का एक और पीस हमें चाहिए होगा। तो इस तरह से कपड़े को सीधा रखेंगे और इस बुकरम वाले हिस्से को हम उल्टा रखकर सेम इसी साइज़ का एक और पीस कट कर लेंगे। यहाँ पे ऊपर की तरफ हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये ऊपर की तरफ मैंने सिलाई लगा ली है। अब मैं पिन्स उतार के आपको दिखाती हूँ। सेंटर में हम इस तरह से कट लगा लेंगे और फिर इसको पलट लेंगे। बैक की बेल्ट के लिए हमने कपड़े को डबल फोल्ड करके चौदह इंच में लंबाई ली है और चौड़ाई हमने ली है चार इंच। अब हम इसको कट कर लेते हैं। इसके लिए अब हम इलास्टिक कट करेंगे। इलास्टिक हमने इसके हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा, हम आधा एक इंच ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम बेल्ट को ज्वाइन करेंगे। इस तरह से फ्रंट और बैक की बेल्ट को पहले साइड से, एक साइड से हम सिलाई लगा लेंगे। अब हम फ्रंट पार्ट को लेंगे। फ्रंट पार्ट का सेंटर हम लेंगे और इस तरह से बेल्ट का भी सेंटर हम लेंगे। इनको एक साथ में रख के यहाँ पर पहले मैं पिन से अटैच कर लेती हूँ इसको। और अब हम इस पिन से ही सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। जो इसका सेंटर था वहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से बेल्ट को हम कपड़े के साथ मिलाते हुए सिलाई लगाते जाएंगे। यहाँ तक सिलाई लगाने के बाद हम दूसरे कॉर्नर्स जो हैं बेल्ट के, दोनों बेल्ट के, उनको भी ज्वाइन कर लेंगे और बाकी हिस्सा भी बेल्ट का हम जोड़ देंगे। इस तरह से ये सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो गई है। वापस हम फ्रंट पार्ट के हाफ तक सिलाई को ले आएंगे। अब हमें इलास्टिक लेनी है। एक कॉर्नर पे रखकर हम दो तीन बार उस पर सिलाई लगा लेंगे, उसको अच्छे से पक्का कर देंगे और इसी तरह से दूसरे कॉर्नर पे भी उसको खींच के हम सिलाई लगा देंगे।
अब हम नेफा फोल्ड कर लेंगे इस तरह से इलास्टिक को रख के और उसके ऊपर से हमें इसको कवर करना है और सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से इलास्टिक को खींचते हुए हमने नेफे को फोल्ड करते रहना है। तो नेफा यहाँ पर हमारा बन के रेडी है और बैक पे हमने इलास्टिक के जो सेंटर में सिलाई लगती है वो भी लगा ली है। तो ये है pant का फाइनल लुक। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.